हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल इन्वेस्टमेंट के बाज़ार पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम बीएचईएल के शेयर के ऊपर चर्चा करने वाले हैं। आज सेवेंटी सिक्स रुपीज़ नाइन्टी फाइव पैसे का हाई शेयर में लगा, लेकिन हायर लेवल से आज शेयर में आपको बिकवाली होती हुई देखने को मिली। क्या अब ये शेयर भागेगा? क्योंकि दोस्तों अगर मैं आपको स्टॉक के चार्ट्स दिखाऊं, लगभग दोस्तों तीन चार दिनों के अंदर अंदर सात प्रतिशत का उछाल आपको इस शेयर के अंदर आता हुआ देखने को मिल गया है। इकहत्तर रुपये का ये शेयर लगभग आज सतहत्तर का हाई टच करता हुआ देखने को मिला है। तो डेफिनेटली मोमेंटम स्टॉक में काफ़ी बढ़िया आता हुआ देखने को मिल रहा है। और कल अगर 77 का लेवल वापस से स्टॉक ने रिटेस्ट करा तो दोस्तों एक बढ़िया ब्रेकआउट स्टॉक में होता हुआ देखने को मिलेगा। और अगर मैं आपको बता दूं दोस्तों, चार दिन पहले मैंने वीडियो बना के कहा था सेवेंटी वन एट्टी के जोन्स पर उस समय काउंटर था एंड डेफिनेटली जिन्होंने भी खरीदारी करी होगी काफ़ी अच्छा रिटर्न उन सभी को मिलता हुआ देखने को मिला होगा। एंड खबरों की बात करें तो आप देख सकते हैं सिंपल वॉल स्ट्रीट ने भी एक आर्टिकल डाला है, should you think about buying Bharat Heavy Electricals Limited now. And second article कल की खबर की जो थी दोस्तों, bhel पर आपको टारगेट्स निकल कर आते हुए देखने को मिले। तो सबसे पहला जो आर्टिकल था सिंपल वॉल स्ट्रीट का, इसमें कंपनी के ग्रोथ प्रोस्पेक्टस की बात करी कि कंपनी कैसे ग्रोथ कर सकती है, कंपनी के ऑर्डर ग्रोथ ऑर्डर ग्रोथ काफ़ी अच्छी होती हुई देखने को मिल रही है और डेफिनेटली लॉन्ग टर्म में रिटर्न्स बन सकते हैं। एंड सेकेंडली अगर अपन एंटीक ब्रोकिंग्स की बात करें तो दोस्तों काफ़ी बड़े टारगेट्स एंटीक ब्रोकिंग की तरफ से आए, लगभग एक सौ दस रुपये का टारगेट, जी हाँ एक सौ दस रुपये का टारगेट आपको bhel के काउंटर में आता हुआ देखने को मिला है। तो डेफिनेटली दोस्तों काफ़ी पॉजिटिव खबरें हैं स्टॉक के लिए। एंड आज की अगर गिरावट का कारण की बात करें तो आज दोस्तों निफ्टी पीएससी इंडेक्स जो था, bhel इस इंडेक्स के अंदर आता है क्योंकि दोस्तों जितने भी सरकारी कंपनीज है उसका ये इंडेक्स है। और स्टार्टिंग में शुरुआत पॉजिटिव होती है, लगभग चार हज़ार छः सौ नौ का हाई ये इंडेक्स लगाता है, उसके बाद इस इंडेक्स में गिरावट होती है, जिसके चलते आप देख सकते हैं bhel में फ्लैट क्लोजिंग आई है। आज पाँच पैसे की गिरावट आपको शेयर करता हुआ देखने को मिला है। एंड अगर इंट्राडे हाई की बात करें तो जैसा मैंने आपको पहले कहा 77 का हाई इंट्राडे में लगा है स्टॉक में। एंड अगर अपन एफ एन ओ डेटा की बात करें तो करीबन साढ़े सत्रह प्रतिशत के करेक्शन पर आपको ये शेयर अभी मिलता हुआ देखने को मिल रहा है। और आज स्टॉक के अंदर लॉन्ग शॉर्ट बिल्डअप होता हुआ देखने को मिला है। और जब भी किसी स्टॉक में शॉर्ट बिल्डअप होता है तो डेफिनेटली एक शॉर्ट कवरिंग का मोमेंटम उस काउंटर में ज़रूर बनता हुआ देखने को मिलता है। तो डेफिनेटली शॉर्ट कवरिंग का दारोमदार अभी स्टॉक में आपको नजर आता हुआ देखने को मिल सकता है। वहीं खबरों की बात करें तो खबर पहले आई थी बारह तारीख को कि कंपनी को ऑर्डर मिलता हुआ देखने को मिला है। उस दिन भी दोस्तों स्टॉक ने तेज़ी करी, लेकिन वो तेज़ी टिक नहीं पाई। लेकिन अब डेफिनेटली वापस से धीरे धीरे शेयर तेज़ी की तरफ बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। वहीं कंपनी की बुक वैल्यू की बात करें तो सेवेंटी सिक्स की कंपनी की बुक वैल्यू है। बुक वैल्यू काफ़ी कंपनी के अभी नीचे रेट कर रही है। अगर ये अपनी कंपनी मिनिमम बुक वैल्यू को भी छूता है तो डेफिनेटली छोटा मोटा गेन आपको देखने को मिल सकता है। बट आई थिंक सो जैसे ही शेयर दोस्तों अठहत्तर रुपये के करीब जाएगा वैसे ही दोस्तों स्टॉक में ब्रेकआउट आता हुआ देखने को मिलेगा। और एक बार अगर अस्सी रुपये के ऊपर शेयर निकल गया तो वो नाइन्टी रुपीज़ का जो लेवल है वो लेवल आपको आसानी से इस काउंटर में बनता हुआ देखने को मिलेगा। डिलीवरी भी काफ़ी अच्छी आती हुई देखने को मिल रही है। वॉल्यूम भी आप देख सकते हैं आज उन्नीस मिलियन की वॉल्यूम आई है, एवरेज वॉल्यूम से ज़्यादा। कल डिलीवरी भी काफ़ी अच्छी आती हुई देखने को मिली थी, तो ये काफ़ी अच्छे इंडिकेशन है कि स्टॉक में फिर से लोगों का अट्रैक्शन बनता हुआ देखने को मिल रहा है। वहीं अगर अपन डिलीवरी की बात करें तो कल दोस्तों चार करोड़ की वॉल्यूम आई थी और लगभग इकतीस प्रतिशत का डिलीवरी परसेंटेज आता हुआ देखने को मिला था।
आज दो करोड़ की वॉल्यूम आई है, डिलीवरी अभी तक नहीं आती हुई देखने को मिल रही है। स्टॉक के रेजिस्टेंस की बात करें तो मेजरली 7640 जो कि आज रेजिस्टेंस स्टॉक ने टच किया, 7740 का रेजिस्टेंस नहीं टच किया, बट I think so कल मेजर जो रेजिस्टेंस रहेगा वो 77 का रहेगा। अगर 77 का लेवल स्टॉक ने कल के दिन क्रॉस कर दिया तो ज़रूर दोस्तों एक बढ़िया ब्रेकआउट जो है वो आपको bhel के काउंटर में ज़रूर बनता हुआ देखने को मिल सकता है। एंड चलिए दोस्तों अब चलते हैं स्टॉक के इंट्राडे के चार्ट्स पर और कल के लॉन्ग टर्म के टारगेट्स पर चर्चा करते हैं। तो फ्रेंड्स दोस्तों स्टॉक के मैं चार्ट्स पर आता हुआ देखने को मिल गया हूँ और अगर अपन स्टॉक के चार्ट्स को देखें अच्छे से तो आप यहाँ पर bhel के चार्ट को नोटिस करेंगे कि पहले एक अच्छा स्टॉक ने कंसोलिडेशन किया 2022 में मई से लेकर अगस्त तक, फिर स्टॉक में ब्रेकआउट आया और विन अ वन गो जैसे कंपनी ने यहाँ पर डिविडेंड दिया उसके बाद से तो कंपनी में बहुत शानदार तेज़ी हुई, लेकिन अभी स्टॉक ने गिरावट करी, अभी कंसोलिडेशन बनता हुआ देखने को मिल रहा है। तो करंट अगर अपन देखें तो करंट चार्ट्स पर क्लियरली पैटर्न नज़र आ रहा है कि स्टॉक में एक वी शेप का रिकवरी पैटर्न बन रहा है और यहाँ से अस्सी रुपये का टारगेट तो मिनिमम शॉर्ट टर्म में आपको बनता हुआ देखने को मिल सकता है। एक दो से तीन वीक के अंदर अंदर ज़रूर दोस्तों चांसेस आर वेरी हाई कि अस्सी रुपये का एक बार आपको लेवल छूता हुआ देखने को मिलेगा शेयर, और अगर अस्सी रुपये के ऊपर ये शेयर निकला तो उसके बाद इमीडिएट टारगेट 84, 88 एंड 90 के बनते हुए देखने को मिलेंगे। तो मेरी यही सलाह है कि अगर आपके पास bhel का काउंटर है तो 72 का आप स्टॉक में एसएल लेके चले और हायर साइड पर दोस्तों मुझे लगता है कि अस्सी रुपये तक के लक्ष्य एंड पिचासी रुपये तक के लक्ष्य जो है वो आपको स्टॉक में ज़रूर बनते हुए देखने को मिल सकते हैं। कल की बात करें तो कल मेरी यही सलाह है दोस्तों, हायर साइड पर बाय करेंगे 76 के ऊपर अगर शेयर टिके तो खरीद कर चले स्टॉक को इंट्राडे में, और मुझे लगता है कि कल 78 रुपीज़ तक के दर्शन जो है वो आपको bhel के काउंटर में ज़रूर होते हुए बनते हुए देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों that's it for video. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें दोस्तों। Thank you watching this video.